नमस्कार टीवी वी न्यूज में आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हूं कुलदीग वरुख करेंगे खेल जगत की बड़ी खबरों किया आप एकाना स्टीडियों में 24 परवरी को खिला जाएगा भारत और श्रिलंका की बीच T20 मैच जानकारी के मताबिक मैच से पहले प्रैक्टिस नहीं करेंगे टीमे यूपी के चौती चलन के चुनाओ बताई जाना हैं कालों इस बार BCCI कर सकता है चपर फार कमाई आईपियल ब्राडकास राइट्स को लेकर फिर टकरा सकती हैं अमेजन और रिलाइंस 40 हजार करोड तक जा सकती है बोली अमेरिका की महिला फुटबोल खिलारियों को अब मिलेगी पुरूश खिलारियों के बराबर पेमिन्ट 6 साल बाद अमेरिकी फुटबोल संग और महिला खिलारियों की बीच हुआ समझू था बकाया भुक्तान की लिए 1.79 करोड रुपे की दाची देगा नैशनल फेडर्शन न्योजिलन्ड के खिलाब चौथे बंडे मैच में भारतिय महिला टीम को मिली हार 26 गैंदो पर 50 संद बनाकर बंडे में हाफ संचुरी बनाने वाली खिलाली बनी रिचा खुश रिचा ने तोड़ा 14 साल पहले बने रुमे ली धर का रिकॉर इंटर्व्य नहीं देने पर एक पत्रकार की और सी धमकी देने का मामला पकर रहा तूल रेदिवान शाह के समर्थन में उत्रे पूर्वे क्रिकेटर सभी ने की बोर से पत्रकार के खिलाफ करे एक्शन की मोहमत कैफ से तोड़ा ना था, 2019 से 20 IPL तक दिल्ली की असिस्टन कोच रहे है कैफ, असिस्टन कोच के एक कांट्रेक्ट में नहीं हुई बड़ाप्तिन अब रोही शर्मा की युग में प्रिवेश कर चुकी टीम ने लिया, BCCI ने कुछ दिन पहले रोही शर्मा को सौपा था, टैस्ट फॉर्मेट की कप्तानी का जिमा, कोली के कप्तानी छोड़ने के बाद की गई नुक्ति रातुराद स्टार बने तुभे सतरंच खिलारी आर प्रग्यानन्दा, सोला वर्षिय खिलारी ने वर्ल्ड चैंप्टिन्शिप के आठवे दौर में किया बराजित, विश्वनात आनन्द और पी हरीकृष्टना के बाद ऐसे ती से भाती है रोहिश शर्मा भी नहीं बचा पाए अपने जिग्री यार्धवन का करियर सेलेक्टर्स ने दिखाया बाहर का रास्ता कप्तान बनने के बाद खिलारीयों को मौका देने के लिए जाने जाते हैं रोहिश वास्रेले के पूर्वे आल राउंडर शेन वाटसन ने धोनी कोली रोहिश शर्मा की कप्तानी के गिनाए अंतर इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसल के इंट्रिवु में शेन वाटसन में दिया बयान रोहिश शर्मा को बताया इजी लीडर कोहली सूपर हुमन फिलाल स्पोर्स रगत की खबरों में इतना ही देश-प्रदेश के तमाम खबरों के लिए देखते रहे ये टीपीवी न्यूज